दोस्तों जैसे कि आप सभी जानते हैं कि बॉलिवूड इंडास्ट्री में एक बिना गौट फादर के अपने दम पर सक्सेस्फुल अभी नीता बनना बहुत मुश्किल है क्योंकि इस इंडास्ट्री में लाखो करोडों लोग जो आते हैं उन सभी का ड्रीम होता है एक हीरो बनने का पर किसी किसी का ये ड्रीम पूरा होता है मगर आपको बता दें कि ऐसे भी कुछ अभिनीता है जो फिल्म इंडास्ट्री में है जो बॉलिवुड में अपने दम पर सूपर स्टार बन चुके है और वो भी बिना किसी गौट फादर के लेकिन दोस्तों कि आप जानते हैं कि कौन से हैं वो अभिनीता जो आज बिना किसी गौट फादर के बॉलिवुड इंडास्टी में सूपर स्टार बने है अगर नहीं जानते ना तो कोई बात नहीं कि कि आज के हमारे इस वीडियो में हम आपको टॉप 10 उनी अभिनेताओं से मिलवाने वाले हैं जो बॉलिवुड में अपने दम पर सूपर स्टार बने है इस लेस के नमबर दस वी कड़ी पेर्ड अपना नाम शुमार करवाते हैं अभिनेता आमिर खान जो आज बॉलिवुड इंडास्टी के ज़ाने माने अभिनेता है लेकिन दोस्तों कि आप जानते हैं कि एक फिल्मी बैक्राउंड से तालुक रखने वाले आमिर खान अपने दम पर आक्टर बने है दरसल बात ऐसी है कि इन्हें अपने पैरों पर खड़ा होने का शौक था जिसके चलते इन्हों ने अपने पापा से बिना मदद मांगे बॉलिवुड इंडास्टी में अपना कदम राखती है इसलेस के नावी कड़ी में अभिनेता अख्षे कुमार का नाम शुमार है जो बिना किसी फिल्मे बैक्ग्राउंड के आज एक मशूर अभिनेता बन चुके है जी हाँ शुरू शुरू में इन्हों ने अपने फिल्मों में कामयाबी हासिल नहीं की लेकिन धीरे धीरे ये अपने फिल्मों से कामयाब होते चले गए और आज एक सूपरस्टार बन गए बॉलिवूड इंडास्री में जौन इब्राहिम को तो आप सभी लोग अच्छे से जानते ही होंगे जो आज अपने टैलेंट के दम पर काफी जादा मशूर हो चुके हैं ये भले ही पहले पंक चुदास के वीडियो एल्बम में नज़र आये थे बॉलिवूड में फिल्में जौन इब्राहिम को खुद के दम पर मिली इन्हें अपना सपना पूरा करने का मौका काफी अर्ज से बात मिला था इस दे इन्हों ने अपनी पहली फिल्म में ही अपने अभिने से सभी को अपना दिवाना बना लिया नमर साथ में तुन्दा बॉलिवूड इंडास्ट्री में डिस्को डांसर कर टाइटल हासल करने वाले अभिनेता मिथुन चक्रवर्ती आज बॉलिवूड इंडास्ट्री में एक सूपरस्टार बन चुके है पर हम आपको बता दें कि इन्हों ने यहां तक पहुंचने के लि सितारा बन चुके हैं जिहां इनके पीछे अगर किसी का बड़ा हाथ है तो वो है इनकी खुद की महनत और खुद का विश्वास जिसने इने आज डिवी इंडास्टी में सूपरस्टार बना दिया मिस्टर इंडिया रामला खान और वेलकम जैसी मुवी में शांदार अभिनियर प्रदर्शन करके मशूर हो चुके अभिनेता अनिल कपूर आज सूपरस्टार बन चुके हैं लेकिन दोस्तों कि आप जानते हैं कि इनके पिता यानिकी सुरिंदर कपूर प्रोफेशन्स एक प्रेडियूसर थे लेकिन इन्हों ने अपने पिता से बिना मदद मागे बॉलिवुड के फिल्मों में कदम रखा था और बिना किसी गौड़ फादर के उन फिल्मों में काम किया था पत्मावत मुवे में अलावदुन खिलजी का करदा निभाने वाली अभीनिता रणवीर सिंग बॉलिवुड के सब से शौनदार अभीनिता है मगर बहुत कम लोग जानते हैं कि रणवीर नौन फैमली से बिलॉंग करते हैं पर बावजोदिस के इन्हों ने बहुत ही कम समय में इंडास्री पर अपनी एक अलाव छाप छोड़ी बॉलिवूर इंडास्री के केंग आमिताब बच्चन पिछले 50 सालों से बॉलिवूर इंडास्री में राज कर रही हैं लेकिन आपको एक बाद जानकर हैरानी होगी कि पिछले 50 सालों से राज करने वाले हैं अमिता अपने दम पर सूपरस्टार बने हैं जिहां क्योंकि इनके पिता हरीवन श्रॉय बच्चों एक लेखक थे ये एक नॉन फिल्मी बैक्राउंड से तालुक रखते थे इस वजह से जब इन्होंने फिल्म इंडास्री में कदम रखा था तब इनका कोई कोट फदर नहीं था और ना ही कोई फैमिली बैक्राउंड लेकिन ये अपनी महनत के दम पर, अक्टिंग और स्टाइल के दम पर आज इंटरनाशनल परस्नालिटी बन चुके हैं अमिताब करें पिछले चार तश्कों से फिल्म इंडास्री पर राज़ कर रहे हैं बॉलिवर्ड इंडास्री में अपने अक्शन और करदार के लिए मशूर अभिनीता अज देवगन को तो आप सभी लोग अच्छे से जानते होंगे पर किया आप ये बात जानते हैं कि इनके पिता वीरू देवगन एक फिल्म डिरेक्टर थे जो चाहे तो वो अपने बेटे को बहुत ही असानी से फिल्म में दुनिया में ला सकते थे लेकिन ऐसा नहीं हुआ इनके बेटे ने खुद अपने पापा से कहा कि यह अपने दम पर बॉलिवर्ड इंडास्री में नाम कमाना चाहते हैं अना आज इनके महलत का नतीजा है कि यह बॉलिवर्ड के सूपरस्टार बन गए इस लेस के पहली कड़ी में अभिनेता शारुक खान का नाम शुमार है जो आज बॉलिवर्ड इंडास्री के सूपरस्टार बन चुके हैं हम आपको बता दें कि अगर आप सोच रहे हैं कि इनके कामियामी के पीछे किसी गॉड़ फादर का हाथ है तो आपके इस गलत फ्यामी को दूर करते हैं क्योंकि आज ये जो भी कुछ है सिर्फ अपनी महनत की दम पर जब ये इंडास्री में अभीना करने आये थे तब इनकी जौब मातर 20 रोपय थी इन्हें पता नहीं था कि ये बॉलिवुड में कुछ कर पाएंगे या नहीं लेकिन इंडास्री ने महनत की और अपने दम पर बॉलिवुड के बड़े किंग बन गए तो दोस्तों आप इन अभी नेताओं में से किस अभी नेता के दिवाने हैं आप हमें कमेंट बॉक्स में कमेंट करकर जरूर बताएं और साथ टीम इंडास्री से जुड़ी अची मज़दार खबरों को जानने के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूले